वेल्कम बैक वाइ चैनल गीत बुटिक कैसे आप सभी होप करते हूं अच्छे होंगे आज की वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है इंपोर्टेंट क्यों है क्योंकि इसको समझाने के लिए मैं एक नया तरीका यूज किया है और जिसकी वज़ेसे आपको अच्छे से समझ म पूरा चैनल करना और पहली बार चैनल पएविजिट करया हो। तो सब्सक्राइब कर लेना तकि जबीए मैं कोई वीडियो Inc. अप्लोड कर мोज हो। नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो वीडियो को बड़ा ना करते हुए शुरू करते हैं पहले मैं आपको पीछे की इसे के बारे में बताने वाली हूं तो पहले फेंड्स मैं आपको बता देती हूं जब हमारा सूंट या ब्लाउल का नेक जादा डीप नहीं होता तो हम कट में बता है तो हम पूरा जैसे हमारा 14 एंच का तीरा है तो आसे के से हम ले लेते हैं और उसके बाद हम अपना आर्म लेते हैं यहां पे हम जितना हमारी मैं आपको बता दू आर्म होल का यह फॉर्मूल्ला आप हर साइज में यूज कर जाकते हो बस्ट का आप ज़िक्स करक सीधा कर लेते मैं आपको ऊपर ऊपर का निशानी आप लगा के दिखाने वानी हूँ बस हमारे टैलिंच की है मतलब होटी है ठीक है तो यहां पे यह हमारा पीछे के इसे की कटिंग होती है और ऐसे हम यहां से आप चाहो तो इसका बीच करके गुलाई बना सकते हो यहां से ऐ नीचे नीचे से हमारी गुलाई होती है ऐसे ठीक है इसे मैं एक बार आपको कट करके दिखा देती हूं बहुत सी चीजे आपको समझ में आने वाली है पहले थूड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि समझ नहीं आ रहा है लेकिन बहुत सी चीजे आपको इसमें समझ में आने व कर लिया तो हम क्या करते हैं हम अपने कर लिया मैंने लिखा तो अधार हम पासे लिया था नीचे दिन ले लेते हैं और हमारी निशान लगा लेते हैं और इसे हम यहां से गोलाई बनाके कट कर देते हैं एक बार इसको आपको मैं कट करके दिखा देती हूं देखो हमने ये दोनों हिसे कट कर लिये हैं अब आपको पता चलेगा कि पीछे की हिसे में खिचाओ क्यों आता है जब हमारा तीरा कम होता है तो हम तीरा उपर से कम करते हैं ना कि नीचे से यह हमारा में साइज था लेकिन हमें करना क्या था हमने क्या किया यह यहां से देखो होगे तो आप हमने यह इतना हिस्सा मतलब एक्स्ट्रा कट किया है एक्स्ट्रा कट किया लेकिन जब हम तीरा कम करते हैं तो उपर से तीरा कम करते हैं ना कि हम नीचे से तो हम क्या करते हैं ऐसे हमें ऐसे तीर्चा मिलाना होगा यहां से अब निशान लगा है नीचे हमें वही 7 लिखना है उसके बाद हमें यह गोलाई देनी है ठीक है उसके बाद यह कटिंग करनी है और यह हमारी कटिंग हो लेकिन हम क्या करते हैं ऐसे यह आपको नापके देखो यह देखो आप इधर से भी देख सकते हो बिल्कुल मैंने मिला के रखा है ये देखो मिला के रखा है लेकिन हमने इतना ज्यादा एक्स्ट्रा कट कर दिया जिसकी वज़े से हमारे पीछे के हिस्से में खिचा हूँ आता है जिसकी वज़े से आप अगर ऐसे हाथ आगे करोगे तो आपका खिचाओ आएगा में रिजिन पिछे के हिस्से में खिचाओ आने का यहीं होता है कि हम जो हिस्सा पिछे का कट करना होता है वो जादा कट कर देते हैं जिसमें हमें कम कट करना होता है तो आपको समझ में आ गया होगा ये वाला अब हम आगे की हिससे में खिचाओ क्यों आता वो और बता देती हूँ जैसे हमने ये निशान क्योंकि चलो मैं यहां पर एक बार और लगा कि आपको दिखा देती हूँ तो हमारा कपड़ा बचा हुआ है ठीक है यहां पर अब देखोगे जैसे हमने हमारा फरंट नापना हमेशे मैं आपको नापके बहुत बार बता चुकी हूँ एक बार और आपको बता देती हूँ कंदे से हमारा चार इंच नीचे हमें नापना है और उससे फिर आमने सामने का नापना फरंट ऐसे हमें फरंट नापना होता है मतलब जैसे हमारा तीरा सेवन इंच मतलब चोदा इंच था हमने आर्म होल यहां पे 7 इंच लिया ठीक है उसके बाद इसे हमें सीधा कर लेना है सीधा करने के बाद हम क्या करते हैं ऐसे 7 इंच है ठीक है और यह हम को लाई दे देते हैं हम क्या करते हैं, जब हमारा तीरा कम होता है, मतलब 6 इंच हमारा हुआ, तो यहां पे भी हमने 6 से ले लिया, उसके बाद हमारा 5 इंच का तीरा हुआ, तो हमने क्या किया, जैसे हमने 5 इंच का तीरा यहां पे लगाया, और 5 इंच यहां पे लगा दिया, और ऐसे मिला के, इसम हमने कटिंग कर दी लेकिन हमारा फरंट था वह 12 इंच का था यहां पर हमारा मतलब फरंट कम ज्यादा कभी भी नहीं होता चाहिए तीरा कम हो ज्यादा हो फरंट हमें उतना ही लेना होता है मतलब 6 इंच का हमारा फरंट था तो यहां पर हमें ऐसे इस तरीके से करना था पहले अब हम क्या करेंगे मैं एक उर आपको दिखा देती हूं कट करने के लिए अब यह देखू ठीक है यहां पे मैं आपको रफली कपड़ा है हमारा यहां पे साड़े पांच इंच पे हम अपने तीरे का निशान लगा लेंगे और साथ इंच हमारा आर्म होल था इसे हम सीधा कर दियेंगे हमें अपने फ्रंट का निशान लगाना मतलब छेंच का मतलब बारा इंच है तो छेंच है हमारा तेरा इंच है तो साड़े छे हो जाएगा तो इस तरीके से हम इसे मिलाना है और उसके बाद हम अपने आर्मोल की यहां पर गोलाई देंगे फिर इसे हम कट करेंगे ठीक है यह हमारा कट हो गया अब मैं आपको दिखाती हूं हमने कितना यहां पर एक्स्ट्रा कट कर दिया था यह देखो आप यह देखो इतना हमारा हिस्सा आगे का ज्यादा कट हो गया था जिसकी वज़े से आगे के हिस्से में यहां पर खिचाओ आता है ठीक है अब आपको पता चल गया होगा आगे और पीछे की हिसे में खिचाओ क्यों आता है एक रहता बाजू के नीचे भी खिचाओ आ जाता है खिचाओ क्यों आता है जो हम आर्म होल लेते हैं वो नापते नहीं है और छोटा ले लेते जिसकी वज़े से हमारे आर्म होल फस जाते हैं और वहाँ पे खिचाव आता है और कंदे गिरने की भी समझे आती है में जो तरीका था वो मैंने आपको समझा दिया है आप देख सकते हो अप क्या गलतिया करते हो मैंने डमी पीस बना बना के आपको सिखाया है आपको अब भी भी समझ में नहीं आया हो तो आपको ही कोमेंट करके पूछ सकते हो तो फैंस वीडियो हैलफूल लगी हो तो प्लीज लाइक चरूर करना और पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे तो सबस्क्राइब शेरूर करना मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बबबाय टेक केर और थैंक्यू सो मच फूल वीडियो देखने के लिए